इस वीड़ाइब तुछ जान करी दवाँगे कि तुस्य रिशी के तो लेकर आएं करें बैठें तौन्हें कुंड साहिब दी आत्रा विकरावंगे नाल दशन विकरावंगे पूरी वीडियो शुरू तो लेकर एहन तक जरूर वेकर जाना वहेगुजी का खाल्सा वहेगुजी की बते चलो वीडियो ने शुरू कर दें भागो वागो भागो वागो भाई काफी तेज बारिस हो रही है यहाँ अब अब यहम आयों कंड साइब की यात्रा पर अगर अब यहां कून साइब यात्रा कर रहें तुसी दीशी केस विच तेहित बुर्दवारा उठ्धे रोक सकते तो अधे बाद अधोधी स्वेरे निकल के तुसी सब्सक्राइब निचे का रस्ता वो तो आपको प्लेन मिलेगा लेकिन ऊपर का जो दो किलो मेटर का रस्ता रहा है वह बरफ वह पूरा बरफ दा और हनु अथा तक जाना वेख सकते पूरे गिलेशर आगे ने चार तरफ दे सब्सक्राइब दोस्तों हेमकुंट साहिब जड़ा आगा सामने ही अगा बाकि तुस्य नजारे वेख सकते हो थल्लो दिया यांसी पूरा रस्ता कवर करते हो है बरफ वेख हो वाई किन्नी जादा होई होई है अगर तुस्य आन्दे तो आनु बरफ दे नजारे भी दिखन कि बरफ में अगर आपको दूप मिल जाना तो इससे बड़ी राहत क्या ही है काफी आनंदारा और बस आने वाला है हमकुंट साहिब के आपको दाशन कराएंगे काफी आनंदारा भाहेगरु का नाम लेंद है जा रहे हैं चार तरब देख सकते किन्नी बरबारियों रखिया अब एक किन्न मोटे के लिए रगी न है एक यह तो तुस्य रस्ता बेख रहो न ए विल्कुल प्लेन रस्ता अगा और रथो जड़ी है गया सीडियां वेखो बरबदी सीडियां नहीं पूरी उत्ताइज तक जारियाने सारी बरबदी सीडियाने बाक्की तुसी पेख सकते जो साथ ठट मोटी इंस है गिए बरबदी है वेखो चाक करो और तुप निकल गया वेखो उने चल रहे हैं सीडियां वेखते हैं अराम नाल चलना बेंदा है चलो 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 बरफ चैक करो बाजी वेखो किन्नी बरफ है गिया मोटी बरफ और अराम नाल चलना बेंदा है पिसलो नाल यारी है वह गरू वह गरू यार चैक करो रहा किन्नी मोटी बरफ है गिया और एजदे रस्ता बेंगरा ना बरफ आला दस्ते एगा शीड़ी अब नहीं है न बरफ दिया सारी संगता जारी ने उत्ते आय रस्ता बरफ आला थल्ले देड़ा रस्ता शीगा ना वो प्लेन सीगा ओदेविज तो आनू काटवाद बरफ देखेंगे लेकिन एथे न पूरा रस्ता बरफ विला है चलो चलने उत्तों दी तो दोस्तों सामने देख रहा है ना पाड चला और बस पोचने वाले हमकुंड साहिब कितना अनंदारा आप भी सुने कितना अनंदारा बहुत अनंदारा और नीचे देखेंगे पूरी बरफीली पाड़ियां और यह पूरा दस्ता पार करते हो हम आये हमकुंड साहिब की आत्रा के दशन कराने के लिए आपको और हम भी करेंगे और काफी अच्छा लग रहा है और धूप भी हलके लकी चड़ी हुई हमारी किस थोड़ी अच्छी है मना धूपना काफी कम चड़ती है तो दोस्तों पहुच नहीं वाले आप देख सकते हैं यहां पर पाड़ चला पीछे और थोड़ा साइब पास में रहा गया मेरे साप से एक किलोमेटर और होगा और पहुच ही गए और काफी जो आनंदारा है यहां इससवर्ग में आगया है आज लगाए चार वत्रफ काफी बरफीली पहाड़ी आए तो गलेशियर उपर देखो फाइनलिद दोस्तों देख सकते हैं सार रस्ता किलियर कर लिए और अब यह लकडी वाला जो रस्ता आ चुका और अभी चलते हैं और दिखाते हैं और सामने काफी जानन दारा में काफी अच्छा लग रहा व्यू देखी वाई चार वतरब दरफीली पहाडियां और बीच ओ बीच बीच हेमकुंड साहिप के आप दर्शन कर रहे हैं और सबसे टफेस चड़ाई आएं मैंसे एक चड़ाई हैं हेमकुंड साहिब की यह रास्ता आप दे यह आ यह जान दर स्ता यह ला डुट बैख जा शागद फेट फेट फिर ठंड़ ऊबर जिन ना सारा स्रोवर सीगा अना बरफ देनालना टाग गया अधिसे आप अधिश्यू और रसी अध्य जाल रहे हैं बाग की देख साग्ड़ ना बरफ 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 ना पाणि यह यह रास्ता वेख रहो नो तुसी रास्ता जड़ आगा हैं कुण शाइब द अंदर दशन करन दस्ते आगा अथ जोड़ जमक रादो आपने बाकी चलने अंदर वह गुरू वह गुरू वह गुरू वह गुरू है अधिरो अंदर ज़से कुछाइब दशन करन दूpract वह गुरू वह गुरू काभ ययन अंदर है हानँ एंत्रो दिउत्ते जानते रस्ता अगा है वह गुरू वह गुरू वह गुरू हमंदर दशन करें है amen sampai सबत कीतान चाल देना ना वह गुरू वह गुरू वह गुरू वह गुरू अपके भी अगुट सच खंड श्री हेमकुन साइब जी दर्शन कारत सी बेग सकते हेमकुन साइब दी यात्रा विच्च काफी जड़िये बरब दिख दिया तोनुंब और यह थे उत्ते आओगे ना सामने जड़ा हेगा गुर्दवारा अथे ही तो आने श्रोवर दिख जेगा किन्नी वेख सकते हो बरफ पई हुए उत्ते तक बिल्कूल वरफीले पाड़े दे वह गुरू वह गुरू शनान करंदे बाद ना तुसी एद्धा बैसाग दो कंब कंबल साम मिल जानदे ने वेक सकतर साही संकता बेत हिए ने कंबल दे ऐसे तरह नर्गे अनंदा रहा काणा वाही त्माजी की अधिति है आप वाही तुक्रा भॉझी की अजिए पॉझीत़ा मंसा आद की अधिक्दा भॉर्य की आजिए शो मिहारू सास्रिया हादू है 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 था यह थे है पर दो यह थिट कि भाज़े यह थे है थे थे है है तो यह थे है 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 सामने दर्शन करई हैं अपर हम गोंड साइब जीदे है पार बाए जान दा सामने तुख रहे हैं लक्समान जी इदा मंदिर गया जित्थे तुख रहे हैं लक्षमन जी गया अधिर पाड़ों के विल्प नजार देखो चार वतर बरफिली पाड़िया है ले मंदीरा मंदीर के दर्शन कर सकते हैं अगर आप हेमकुन साहिब की यात्रा कर रहें तो पीछे आप दर्शन करें हेमकुन साहिब के और यहीं पर थोड़ी दूरी पर आपको लक्षमन मंदीर भी दिख जाएगा सामने आप देख रहें और लक्षमन जी के मंदिर में भी आप दर्शन कर सकते हैं सामने आप देख रहें लंगर होलोन वाला अध्यदा है तो आनू सब कुछ मिल जाएगा चाह मिल जाएगी शकनवस्ते खीर भी मिल जाएगी और बेसर दो साहिए संगतान लंगर शाक्रियान है आता हिए आप उस सभी शेढों वह करें दाओ को आप दोनों मैं से कोई सेभी राश्ते से मुन होता है तो उस यह नहीं से और इसंड्राइग इंदीख जाएगी ऐप दरआसा करो हैं यह यह फ्र हम कुनशार बना रहे हो या रभास्ते हो जाते हैं। तो अभी भी खुदाई चले दो कितनी बरफ पड़ी हो यहां पर यह रस्ता है यहां से भी और यहां पर काफी बरफ बारियों रखी भाई वह यह कैसे लेकर जा रहे हैं संभलकर जाना भाई एक यह रस्ता और एक यह रस्ता भी बना रहे हैं थोड़ा सा यहां पर बरफ जा यह बिल्कुल गाना में विसलते विसलते नीचे चले गए थे चार पास लोग तो दब भी गए थे